पेंटिंग तो लगभग सभी लोग करते हैं, कुछ लोग पेंटिंग को अपना कैरियर भी बना लेते हैं, पर क्या आपको पता है, पेंटिंग कभी ओलंपिक खेलों का हिस्सा हुआ करता था सन 1912 से 1948 के बीच हुए ओलंपिक खेलों में आर्ट कंपटीशन भी होते थे, जहां बिजेताओं को गोल्ड सिल्वलाव ब्रॉंच मेडल मिला करते थे